कक्षा सात में गणित में हम त्रिभुज के पाइथागोरस प्रमेय के बारे में बच्चे को पढ़ाना है। लर्निंग आउटकम हमारा ये है कि बच्चे समकोण त्रिभुज बनाकर पाइथागोरस प्रमेय का सत्यापन कर लेंगे। बच्चों को खेल खेल में हम पाइथागोरस प्रमेय का सत्यापन करना सिखाएँगे। एक कागज़ हम लेंगे और इससे की सहायता से हम बच्चे नाव बनाएँगे। नाव बनाने के बाद पुनः खोलने के पे हमें ये एक वर्ग चुनेंगे, एक समकोण त्रिभुज चुनेंगे, समकोण त्रिभुज चुनेंगे और उसके तीनों भुजाओं पर वर्ग को हम देखते हैं। तो इस प्रकार हम चित्र आकृति में ये देखते हैं कि दोनों भुजाओं पर वर्गों के पे त्रिभुजों की संख्या उसके कर्ण पे बने वर्गों जो की संख्या के बराबर है। इससे सिद्ध होता है कि समकोण त्रिभुज के कर्ण पे बने वर्ग का क्षेत्रफल शेष दो, दो भुजाओं के बने वर्ग के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है। समकोण त्रिभुज में भुजा ए पे बने वर्ग का क्षेत्रफल, भुजा बी पे बने वर्ग का क्षेत्रफल को इस प्रकार हम व्यवस्थित करते हैं कि उसके कर्ण पे बने क्षेत्रफल को पूर्णतः ढक ले और यहाँ हम दिखाते हैं। तो इस प्रकार ये सिद्ध होगा कि कर्ण पे बने वर्ग का क्षेत्रफल शेष दो भुजा पे बने क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है। हम एक समकोण त्रिभुज की रचना करते हैं जिसकी भुजा तीन, चार, पाँच है। तो सभी त्रिभुज की तीनों भुजाओं पर एक वर्ग की रचना करते हैं। हम जानते हैं किसी वर्ग का क्षेत्रफल उसमें इकाई वर्गों की संख्या के बराबर होता है। जैसे तीन भुजा वाले वर्ग में नौ, इसी प्रकार सोलह होंगे। तो दोनों को हम इस प्रकार एडजस्ट करते हैं। ये देखते हैं कि जो कर्ण पे बने वर्ग हैं वो दोनों भुजाओं के वर्गों के कुल संख्या के बराबर हैं। ये पाइथागोरस प्रमेय का सत्यापन है। हम चार एक जैसे समकोण त्रिभुज लेते हैं जिसकी भुजाएँ ए बी सी है और इसको एक इस प्रकार अरेंज करते हैं। तो एक वर्ग की रचना होती है जिसकी भुजा ए प्लस बी है। तो यहाँ हमारे अंदर देखेंगे कि यहाँ सी भुजा का जो एक है वर्ग बनेगा। तो इस प्रकार हम पुनः इन त्रिभुजों को फिर से अरेंज करते हैं और देखते हैं कि हमारे पास खाली स्थान में एक ए भुजा वाला वर्ग बनता है, दूसरा बी भुजा वाला वर्ग बनता है। क्योंकि ए, हमारे पास जो वर्ग है वो ए प्लस बी ही है तो इसका क्षेत्रफल बराबर ही रहेगा। तो पहले जो सी भुजा का वर्ग बना था इन दोनों भुजाओं के वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर होगा। तो सी स्क्वायर बराबर A square plus B square, अतः ये पाइथागोरस प्रमेय का सत्यापन होता है।